नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि अभी हाल ही में वेस्ट बंगाल के एक छोटी सी जगह पे, एक गांव में, संदेशखाली जिसका नाम है, वहां पर हिंसा भड़क गई। अब ये हिंसा क्यों भड़की, क्या मामला है, और इसकी शुरुआत जो है वो काफ़ी टाइम पहले से हुई थी। मतलब एक तरीके से समझिए कि यहाँ पर जो हिंसा भड़की थी, इसकी जो चिंगारी थी कुछ टाइम पहले लगी थी, फिर एक महीने तक मामला शांत रहा, फिर जाके इसमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा हुल्ला या फिर कहेंगे वायलेंस जो है वो यहाँ पर भड़क गया। अब यहाँ पर काफ़ी सारे मामले सामने आते हैं। एक तो TMC वर्सेस BJP आपके सामने निकल कर आता है, साथ ही साथ एक और मामला हमारे सामने आता है, Khalistani controversy. यहाँ पर एक रिमार्क या फिर एक टिप्पणी कर दी गई थी खालिस्तानी को लेकर, मतलब खालिस्तानी नाम को लेकर, तो उसको भी हम डिस्कस करने वाले हैं। ये सारी चीज़ें जो है हम इस वीडियो में बहुत अच्छे से डिटेल में कवर करेंगे। वीडियो की जो पीडीएफ है वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। मतलब कि जो भी आपको यहाँ पे सामने देखने को मिलेगा, आपको वो एक तरीके से चाहिए ना कि हमें वो एक सॉफ्ट कॉपी में चाहिए, वो प्रिंट आउट निकालना है वो आपकी इच्छा है, सॉफ्ट कॉपी में चाहिए तो वो आप उसके लिए पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे एक न्यूज़पेपर है द इंडियन एक्सप्रेस, वहाँ पर आता है TMC वर्सेस BJP Bengal में हो गया है। अब ये क्यों हो गया? क्योंकि संदेशखाली के अंदर जो भी चीज़ें हुई वहाँ पर ऑब्वियसली देखिए TMC क्या है वहाँ पर सत्तारूढ़ पार्टी है, और BJP क्या है वहाँ पर ऑपोजिशन में है। अब ऑपोजिशन को क्या चाहिए? अपॉर्चुनिटी चाहिए। अपॉर्चुनिटी कैसे मिलेगी? कुछ भी चीज़ें हो जाएंगी वो उसको फर्दनी से ग्रैब करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर क्या हुआ, डेढ़ महीने से पश्चिम बंगाल के उत्तर 24 परगना जिले के सुंदरबन डेल्टा में एक छोटा सा द्वीप राज्य है, जो यहाँ पर एक तरीके के कहेंगे BJP-TMC का राजनीति का केंद्र बना हुआ है। संदेशखाली गांव है जहां पर ये एक काफी ज्यादा वॉयलेंस हमें देखने को मिल रहा है, जहां पर एक तरीके आगजनी जहां पर हो गई है, एक काफी सारी महिलाओं ने एक पोल्ट्री फार्म को आग लगा दी है। केवल महिलाएं ही निकल कर आई हैं, पुरुष नहीं थे उसके अंदर। महिलाओं ने लाठी डंड मतलब कि झाड़ू सब कुछ जो भी उनके हाथ में है वो उन्होंने चका और एक पोल्ट्री फार्म के पास गए और उसको वो आग लगा दी। फर्स्ट ऑफ ऑल तो देखिए ये इंसिडेंट कहाँ हुआ उसको हम देख लेते हैं कि ये राज्य तो आपको ऑब्वियसली पता ही है वेस्ट बंगाल कहाँ है, बांग्लादेश के पास आप देखेंगे उसके साथ ये सीमा साझा करते हैं। फिर यहाँ पर आप देखेंगे ना ये साउथ 24 परगना है, ये नॉर्थ परगना है। तो यहाँ पर आप देखिए काफ़ी सारा काफ़ी सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें यहाँ पर आप देखेंगे ना, तो इसमें राज्य जो जिले हैं वो याद करना बहुत आसान है पश्चिम बंगाल के, क्योंकि पूरब पश्चिम के नाम पे ही है, नॉर्थ और साउथ हो गया। यहाँ पे देखेंगे पश्चिम हो गया तो पूरब हो गया, नाम वही है बस पूरब पश्चिम हो गया, तो इस करके हो गया। खैर यहाँ पर आप देखेंगे ना जो नॉर्थ 24 परगना, तो यहाँ पर है संदेशखाली। संदेशखाली में ये जो चीज़ें हैं या फिर कहेंगे कि यहाँ पर जो मामला, ये जो वायलेंस है वो भड़का है। तो आई होप सो आप लोगों को जगह पता चल गई होगी। अब जगह क्यों हो जाती है, देखिए इससे ना चीज़ें रिलेट करना बहुत आसान हो जाता है। आपने नाम पढ़ लिया 24 परगना, अरे वो है कहाँ पर, हमें क्या पता। तो आप अगर वो डिटेल से आप देखेंगे ना कि, कि वो मैप में वो कहाँ पड़ता है, तो उससे याद रखने की क्षमता ज़्यादा अच्छी हो जाती है। खैर अब आ जाते हैं मामले पर। देखिए शुरुआत जो हुई थी ना, ये वॉयलेंस तो अभी फरवरी में भड़का, शुरुआत कहाँ हुई? शुरुआत हो चुकी थी 5 जनवरी से। 5 जनवरी को क्या हुआ था? देखिए 5 जनवरी को ईडी, ईडी यानी इन्फोर्समेंट डायरेक्टर की एक टीम गई थी संदेशखाली में। वहां पर एक आदमी है, उस आदमी यानी कि एक तरीके से वो TMC का ही एक काफी सारा स्ट्रॉन्गमैन जिसको कहा जाता है, वहां का एक लोकल लीडर है जिसका नाम है Sheikh Shahjahan. इस Sheikh Shahjahan के घर पे छापा मारने के लिए गई थी। अब Sheikh Shahjahan के घर पे छापा मारने के लिए क्यों गई थी? क्योंकि पीडीएस आपको पता होगा, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है हमारे पास। यहाँ पर पीडीएस में क्या होता है कि जैसे कि आपने दुकानें देखी होंगी आपकी कॉलोनी में होंगी जो राशन बांटने का काम करती हैं, जिसमें तेल मिलता है, जहाँ पर चावल मिलते हैं, गेहूं मिलता है। तो ऐसे ही डिस्ट्रीब्यूशन की जो दुकानें होती हैं, तो इसमें घपला किया, इसमें अनियमितताएं पाई गई कि भाई यहाँ पर कुछ घपला हुआ है, यहाँ का जो अनाज है वो लोगों को ना देकर खुद अपने पास रखकर उसको और किसी को बेच दिया गया है। तो ऑब्वियसली ईडी आएगी, ईडी को मतलब इन्फोर्समेंट डायरेक्टर आई, इन्फोर्समेंट डायरेक्टर ने छापा मारना था कि भाई यहाँ पर जो घपला हुआ है Sheikh Shahjahan पे, देखिए इसके अलावा और भी हैं, Sheikh Shahjahan नहीं है, उसके अलावा और भी काफी सारे लोग इसके अंदर शामिल हैं। लेकिन ऑब्वियसली धीरे धीरे जो ईडी अपना सिकंजा कसेगी और Sheikh Shahjahan के यहाँ पर जहाँ पहुंची। अब Sheikh Shahjahan के अपने यहाँ पर गई ईडी छापा मारने, तो ईडी के ऊपर क्या किया कुछ लोगों ने या फिर एक भीड़ ने हमला कर दिया, जिसमें ईडी के 3 अधिकारी घायल हो गए। Sheikh Shahjahan वहां से भागने में उनकी मदद करी। अब देखिए Sheikh Shahjahan वहां से भाग कहाँ गया, कैसे गया? अब सबसे बड़ा ये भी आता है कि अरे भागा कैसे? क्या पुलिस, लोकल पुलिस ने वहां पर मदद नहीं की? क्या ईडी की पुलिस कहाँ थी? ऑब्वियसली पुलिस जो है वो राज्य के अंदर आती है। अब यहाँ पर मदद के लिए यहाँ पर कोई सामने नहीं आया। आप देखेंगे ना गवर्नर जो वेस्ट बंगाल के गवर्नर, वो भी इनसे मिलने गए। अब ये काफ़ी ज़्यादा एक गंभीर इशू आता है कि आप देखिए कि एक ऑफिशियल सेंटर सेंट्रल गवर्नमेंट का एक अधिकारी जो है वो अपना काम करने जा रहे हैं, लॉ एंड ऑर्डर जो है यहाँ पर एक तरीके से देखेंगे ना उसकी धज्जियां उड़ा दी गई। वहां पर सरेआम जो गवर्नमेंट अधिकारी हैं, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, उनके ऊपर हमला कर दिया गया। तो देखिए किस तरीके का वहां पर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन होगी। अब शाहजहां का कहा जाता है कि वो अपने घर पे ही था जब ईडी गई थी, और उसने वहां पर जैसे ही उसको न्यूज़ मिली कि भाई ईडी आ रही है छापा मारने, तो उसने लोगों को इकट्ठा किया, यहाँ पर इनके ऊपर हमला करने के लिए उनको उकसाया। तो ये एक हो गया। तो यहाँ पर 5 जनवरी की ये चीज़ें हुई, उसके बाद मामला तूल पकड़ा कि भाई यहाँ पर हमला हो गया, हमला हो गया। ये काफ़ी ज़्यादा मामला उस वक्त आ, मतलब चर्चा में रहा था। खैर इसके बाद क्या होता है, 8 फरवरी आ जाती है, लगभग महीना बीत जाता है। महीना बीतने के बाद झाड़ू लाठी जो भी महिलाओं के, जो वहाँ की जो स्थानीय जो लोकल महिलाएं हैं, उनके पास जो उनको हाथ में आया, ये देखिए ये है Sheikh Shahjahan.
अब जो भी उनके हाथ में है उन्होंने वो उठाया और शाहजहां और उसके साथ जो दो बंदे हैं, एक शिवा प्रसाद हाजरा है और एक उत्तम सरदार है, इनके लिए तत्काल यानी इमीडिएट इनको अरेस्ट किया जाए। अब अरेस्ट क्यों किया जाए भाई, क्या हो गया है ऐसा? ये महिलाएं जो हैं इन्होंने कहा कि ये शाहजहां हैं और ये शाहजहां के जो बंदे हैं, इनके पास जो काम करने वाले जो लोग हैं, वो क्या करते हैं, वो इन महिलाओं के या जो भी ये जो एरिया है इनके घरों में जाते हैं, घर में जाकर छापा मारते हैं और कोई भी सुंदर महिला इनको मिलती है जो आ, मतलब सही ऑब्वियसली जिनकी वो होता है ना कि बूढ़ी ना हो, जवान हो, तो वो महिला इनको मिलती है तो वो उसको उठाकर लेके चले जाते हैं। लेके जाते हैं तो उनको दो दो दिन तक जब जितना दिन उनका मतलब एक तरीके से वो एक यौन शोषण उनका करते हैं, फिर उनको वो छोड़ देते हैं। तो ये महिलाओं ने एक का, काफ़ी ज़्यादा गंभीर इशू है ये एक तरीके से। तो इंडियन एक्सप्रेस जो न्यूज़पेपर है उससे बात करती हुई एक महिला ने ये बात बोली थी कि वो मेरी साड़ी खींचते थे, मुझे गलत तरीके से छूते थे, मैं चुप इसलिए रही क्योंकि मुझे उनका विरोध करने में डर लगता था। तो अब क्या हो गया, तो अब देखिए ऐसी चीज़ें हो गई कि ईडी आ गई, ये बंदा भाग गया। अब यहाँ पर महिलाओं को कहीं ना कहीं ऐसा महसूस हुआ कि अब हमारी आवाज़ हम अगर हम नहीं उठाएंगे तो कब उठाएंगे। अब इसको लेकर ममता बनर्जी जो वहाँ की सीएम है उन्होंने ये बात बोली कि देखिए ये सारी चीज़ें जो हो रही हैं वो आने वाले टाइम के जो लोकसभा इलेक्शन है उसको लेकर हो रही है। तो जो BJP है वो इस चीज़ को ऑब्वियसली ये जो एक इशू हमारे सामने और पॉलिटिक्स जो है, देखिए राजनीतिक जो पार्टियां हैं वो तो अपनी राजनीति करेंगी ही करेंगी, लेकिन एक चीज़ जो आप लोगों को समझनी चाहिए, ये कितना भी यहाँ पर पॉलिटी राजनीति वो करें, लेकिन जो महिलाओं ने जो आरोप लगाए हैं, देखिए किस तरीके की बातें वो कह रही हैं। महिलाओं के घरों में जाते, मतलब कि घर पे जाके कोई भी सुंदर महिला दिखती उनको लेके जाते, उनको दो दो दिन तक उनका यौन शोषण करते, तो कितना ज़्यादा गंभीर इशू है ये। तो महिलाओं ने क्या किया, अब इसके लिए प्रदर्शन निकाला और वहां पर जो संपत्ति, देखिए जो इन्होंने पोल्ट्री फार्म में आग जो लगाई है ना, वहां पर ये बोला गया वो अवैध रूप से निर्माण किया गया था, वो पोल्ट्री फार्म उसका था ही नहीं, बल्कि वो किसी के अवैध कब्जा करके वहां पर वो पोल्ट्री फार्म बनाया गया था। अब इसके पीछे भी एक कहानी है, ये क्या है भाई पोल्ट्री फार्म कैसे अवैध कर्जा कब्जा कर लिया गया, इसको थोड़ा सा हम समझते हैं। ये जो राजनीति है, यहाँ की जो अर्थव्यवस्था, थोड़ा सा हम इसको समझने की कोशिश करते हैं कि जहाँ शाहजहां जो है वो इतना टेरर कैसे बना पाया संदेशखाली के अंदर, इसको समझिए जरा। देखिए संदेशखाली, अरे ये चल रहा है ना, हाँ चल रहा है, ओके। देखिए संदेशखाली सुंदरबन डेल्टा के सैकड़ों द्वीपों में से एक है, जहाँ गंगा, मेघना, ब्रह्मपुत्र, ये जो सिस्टम आपको देखने को मिलेगा यहीं आके गिरती हैं। अब यहाँ ऑब्वियसली इतनी उपजाऊ जमीन है कि नदियां, नहरें, मैंग्रोव, इतनी सारी चीजें हैं, तो यहाँ की जो पारिस्थितिकी तंत्र है पोषक तत्वों के लिए समृद्ध है, मछली पालन के लिए एकदम एकदम आइडल जगह है ये। 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग संदेशखाली ब्लॉक के अंदर 49% हिंदू, 30% मुस्लिम, 15% ईसाई ये दर्ज किए गए थे, क्योंकि 2011 में जनगणना हुई थी, अभी तक तो हुई ही नहीं, इसको डिले करते जा रहे हैं। अब लगभग 30% जो गैर मुस्लिम आबादी है उसमें से 26% जो है, ये 30% क्या है, एससी कैटेगरी से आते हैं, 26% जो वो एसटी कैटेगरी से आते हैं। संदेशखाली द्वीप में लगभग जो अधिकतर एसटी और एससी जो कैटेगरी के जो लोग हैं वो क्या हैं, वो किसान हैं या मछुआरे हैं। एक समय तेभागा आंदोलन 1946-47 ये एक गढ़ रहा था संदेशखाली वहां पर, जहां किसानों ने कृषि उत्पादन के बड़े हिस्से के लिए आंदोलन किया था। और संदेशखाली 2010 तक सीपीआईएम जो एक तरीके से लेफ्टिस्ट पार्टी है उनके लिए काफी ज्यादा एक कहेंगे कि उनके कंट्रोल में ही था। लेकिन क्या हुआ, धीरे धीरे सत्ता बदली, सत्ता बदली तो वहां पर TMC के अंडर आ गया। अब जब सीपीआईएम जब यहाँ पर हुआ करती थी, उन्होंने क्या किया, जहां वहां के निवासी थे उनको भूमि पट्टे यानी टाइटल दिलवाए, जिनमें से कई विभाजन के बाद जो है पूरी बंगाल में भी चले गए थे, लेकिन बाद में हमें उनके बदले कुछ चीजें भी मिली थी। ये हो गया सब सीपीआई ने जो किया। अब 2011 में वामपंथियों की हार के बाद चीजें बदल गई। 2016 में TMC इस क्षेत्र में प्रमुख ताकत बन गई थी। संदेशखाली में मुस्लिम आबादी एक प्रमुख TMC का वोट बैंक रही है। ऑब्वियसली ये तो काफी बार चर्चा में आता है कि मुस्लिम अपीजमेंट जो है वहां पर वो चलती रहती है। शाहजहां जो है वो 2013 के अंदर इस पार्टी में शामिल हुआ, यानी TMC के अंदर पार्टी में शामिल हो गया। जिले में मत्स्य कर्माध्याय यानी मत्स्य पालन विकास के प्रभारी के रूप में शाहजहां ने अपने मुर्गों फार्म के साथ साथ वहां पर सभी सत्तारूढ़ मतलब क्या था कि भी इस शाहजहां को जो आज की फिलहाल गवर्नमेंट है उसका समर्थन तो प्राप्त था, साथ ही साथ में और भी काफ़ी सारी चीज़ों का उसको समर्थन प्राप्त था। तो वो क्या करने लगा, ऑब्वियसली वहाँ पर देखिए आइडल जगह है मछली पालन के लिए, तो वो किसानों की ज़मीनों को मछली फार्म में बदलने की कोशिश करने के लिए वहाँ की ज़मीन हड़पनी उसने स्टार्ट कर दी। लोगों ने विरोध किया तो उन्होंने उसने निशाना बनाया। अब जिसके पास पैसा है वो स्ट्रॉन्ग मैन क्यों कहा जा रहा है? स्ट्रॉन्ग मैन इसलिए क्योंकि उसके पास गुंडे हैं, वो अपनी ताकत का यूज करता है। तो लोग जो आम लोग हैं वो कहाँ बोल पाते हैं उनके सामने? भाई ऑब्वियसली जो जमीन देने से मना करता उसके ऊपर निश, उसको निशाना बनाया जाता, और जो देने के लिए राजी भी हो जाता तो उसको वो मुआवजा ही नहीं मिलता था। तो देखिए किस तरीके की चीजें वहां चल रही थी। अब एक टाइम आएगा ना कि भाई पाप का घड़ा तो कब ना कब तो भरेगा, वो टाइम आ गया, वो भर गया। महिलाओं ने विरोध करना शुरू कर दिया, पोल्ट्री फार्म में आग लगा दी, अब वो भागता फिर रहा है वहां पर। तो ये हो गया आपके सामने। अब जैसे तैसे जो मामला है वो तूल पकड़ता गया, राजनेता आगे बढ़ते गए। इसको समझिए जरा। देखिए शाहजहां और उसके गुंडों के खिलाफ काफी टाइम से ये जो गुस्सा है वो उबल रहा था लोगों में। पुलिस द्वारा उसको पकड़ने में जो विफलता मिली, जिससे कारण जो है लोगों में और ज्यादा गुस्सा फूट गया। हजारा हाजरा जो एक तरीके से शाहजहां का ही साथी है, उसके खेत में आग लग जाने के बाद पुलिस ने वहां पर एक प्रोविटरी ऑर्डर वहां पर लागू कर दिए।
कई महिलाओं के तौर पर TMC गुंडों ने उनको धमकियां दे रही हैं। पुलिस जिसने सरदार और हाजरा को गिरफ्तार तो किया, लेकिन शाहजहां को अभी तक उन्होंने गिरफ्तार नहीं कर पाए हैं। काफ़ी सारे आरोपों के लिए स्टार्टिंग में तो पुलिस ने कहा कि नहीं नहीं ये ऐसे ही बोल रहे हैं, बलात्कार किया है, ये सारी चीज़ें बोली गई, लेकिन बाद में उनके ऊपर दबाव बनाया गया, मामला दर्ज किया गया। हालांकि चुनाव से पहले एक मजबूत राजनीतिक अवसर को भांपते हुए भाजपा एक तरीके से काफ़ी ज़्यादा इसको अपॉर्चुनिटी ग्रैब करने के तरीके से भी आगे बढ़ रही है। राज्यपाल जो सी वी आनंद हैं वेस्ट Bengal के, 12 फरवरी को संदेशखाली का दौरा किया और उन्होंने कहा कि जो यहाँ की जो सिचुएशन है वो काफ़ी ज़्यादा भयानक है, चौंकाने वाली है, एक तरीके से मन को अशांत करने वाली सिचुएशन बनी हुई है। उन्होंने कहा कि जो पीड़ित महिलाएं हैं उनके लिए राजभवन के जो दरवाजे हैं वो खुले, वो यहाँ पर आके रह सकती हैं। उन्होंने केंद्रीय गृह मंत्री को एक रिपोर्ट सौंपी जिसमें उन्होंने कहा कि यहाँ पर एक जुडिशली, जुडिशियल इंक्वायरी की जाए, उसकी इन्होंने यहाँ पर मांग की। अब विपक्ष नेता शुभेंदु अधिकारी, शुभेंदु अधिकारी ने मंगलवार को, यानी अभी आपको ये कोई डेट तो याद रखनी नहीं कब किया कब किया, आ, कौन सी तारीख को किया, इसलिए मैंने यहाँ पर भी कोई डेट लिखी नहीं, तो इसको समझिए। शुभेंदु अधिकारी जो है वो BJP के ही हैं, विपक्षी नेता हैं, तो ये वहाँ पर एक तरीके से दौरा करने गए। उन्होंने कहा यहाँ कोई लोकतंत्र नहीं है, डेमोक्रेसी नहीं है। फिलहाल इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो हैं, ये बोला कि लोकतंत्र नहीं है। अरे चंडीगढ़ का जो इलेक्शन आपने देखा वहाँ पर भी लोग बोलने लगे यहाँ पर भी कोई लोकतंत्र नहीं है। खैर, सीपीआई एम की दिग्गज नेता हैं बृंदा करात ने भी दौरा किया और कहा कि स्थानीय TMC नेता संदेशखाली में आतंक का शासन चला रहे हैं, जो काफ़ी एक तरीके से सही बात भी है, जैसी सिचुएशन वहां पर बनी हुई है। ममता बनर्जी ने 15 फरवरी को राज्य विधानसभा में कहा कि भाजपा ने संदेशखाली में हिंसा भड़काने के लिए लोगों, मतलब कि उन्होंने ही भड़काया और कहीं ना कहीं वो संदेशखाली में एसटी वर्सेस मुस्लिम करने की कोशिश कर रहे हैं, एसटी एससी वर्सेस मुस्लिम करने की एक तरीके की साजिश चल रही है BJP की, ये आरोप लगाया ममता बनर्जी ने। साथ ही साथ कहा कि अब वो महिलाएं क्यों निकल कर सामने आ रही हैं, पहले कहाँ गई थी वो महिलाएं, अब वो उधर की महिलाएं संदेशखाली की महिलाएं कह रही हैं, एक महिला होकर महिला का दर्ज नहीं समझ रही हैं ममता बनर्जी, तो ये आरोप प्रत्यारोप चल रहे हैं। लेकिन देखिए, कोई भी महिला अपनी ये चीज बोल रही है कि मुझे गलत तरीके से छू रहे हैं, मेरी साड़ी खींचते, तो कितना ज्यादा एक वहां पर सिचुएशन को इमेजिन करने की कोशिश करी, कितनी ज्यादा खतरनाक सिचुएशन वहां पर है। साथ ही साथ ममता बनर्जी ने कहा ये कोई नई बात नहीं है, ये आरएसएस का आधार ही है। 7-8 साल पहले भी यहाँ पर सांप्रदायिक दंगे हुए थे संदेशखाली में। हमने सरस्वती पूजा के दौरान स्थिति को मजबूती से संभाला क्योंकि उनकी अन्य योजनाएं थी। एक भयावह साजिश चल रही है, ये ममता बनर्जी ने बोला कि भाई आरएसएस जो यहाँ पर और ज़्यादा साजिश करने की कोशिश कर रही है। इस बीच कलकत्ता हाईकोर्ट ने मंगलवार को आश्चर्य व्यक्त किया कि यार जो समस्या का मेन कारण है शाहजहां, यार उसकी अब तक गिरफ्तारी ही नहीं की, मतलब कितनी ज्यादा एक आश्चर्यचकित बात है। ये कलकत्ता हाई कोर्ट का बयान निकल कर आया। अब आते हैं खालिस्तानी विवाद। अब ये क्या है, देखिए शुभेंद्र अधिकारी जो भी आपको बताया अपोजिशन के लीडर हैं, वो वहां पर गए तो उनको रोक दिया गया। भाई ओपोजिशन के लीडर जो जा रहे थे कुछ लोगों के साथ संदेशखाली में, उनको वहां पर जाने से रोका जा रहा था। वहीं पर एक सिख आईपीएस अधिकारी थे, उनको वहां पर कहा गया ये तो खालिस्तानी है, ये ये गलत हो गया, यहाँ पर लिखा गलत गया, खालिस्तानी खालिस्तानी, ठीक है। उनको कहा, वही शुभेंद्र अधिकारी ने कहा ये खालिस्तानी है। ये बात वहां सामने निकल कर आई। अधिकारी एसएसपी यानी आईबी जसप्रीत सिंह उस पुलिस दल के हिस्सा थे जिन्हें जिसने क्या किया था, भाजपा कार्यकर्ता और नेताओं को संदेशखाली में प्रवेश करने से रोका था। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने इसके बाद क्या कहा, देखिए ये देखिए विभाजनकारी राजनीति कर रहे हैं, हमारे सिख भाई बहनों की प्रतिष्ठा को कमजोर करने का प्रयास कर रहे हैं, इसकी काफी ज्यादा उन्होंने निंदा की। उन्होंने कहा बंगाल में सामाजिक सद्भाव है, उसकी रक्षा करना की उन्होंने कसम खाई है, खाई हुई है। पश्चिम बंगाल पुलिस ने एक बयान भी जारी किया, कहा कि इसके खिलाफ जो भी बोला गया उसके खिलाफ नाराजगी व्यक्त की। अधिकारी यानी शुभेंद्र अधिकारी द्वारा कथित अपशब्दों का इस्तेमाल किया गया और कहा गया कि जो जसप्रीत सिंह है एक गौरवान्वित सिख और एक सक्षम पुलिस अधिकारी दोनों थे जो कानून लागू करने की कोशिश कर रहे थे वहां पर। अब शुभेंद्र अधिकारी ने कहा, कहा क्या कहा, इन्होंने कहा देखिए ये जो बात बोल रहे हैं ना आप शब्द, इनका इस्तेमाल तो मैंने किया ही नहीं। <laughs> खैर ये सब चीज़ें चल रही थी, तो मैंने आप लोगों के सामने खालिस्तानी विवादी भी बता दिया। देखिए ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट इशू आता है खालिस्तानी, ये इसलिए भी सामने तूल पकड़ रहा है क्योंकि आपने देखा होगा किसान आंदोलन जो चल रहा है हमारे देश के अंदर, या पहले जैसे चला था किसान आंदोलन, उसके अंदर खालिस्तानी चीज़ें कैसे निकल कर सामने आ रही थी। पंजाब में आप देख रहे होंगे, तो ये काफ़ी ज़्यादा आज के टाइम में तूल पकड़ता हुआ एक इशू है हमारे सामने। खैर इसको हम डिस्कस करेंगे ये चीज़ें क्यों हो रही हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो वो डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो ऑब्वियसली मुझे बता सकते हैं लाइक करके, लाइक होगी तो मुझे पता, पता चलेगा अरे लोग पसंद कर रहे हैं। खैर कोई भी आपके डाउट हैं, कमेंट सेक्शन ओपन है, अपने डाउट आप लिख सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, जो भी आपकी इच्छा हो। खैर बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.